जब भी इंडिया में कॉमेडी फिल्म का नाम लिया जाता है तो सबसे पहले हेरा फेरी का नाम सबसे ऊपर आता है। और अब सभी लोग इसके थर्ड पार्ट को लेकर के काफी ज्यादा एक्साइटेड है। और अब हमें लगता है कि इस फिल्म को लेकर के जो इंतजार था वो खत्म होता है। बीच बीच में रूमर्स आ रहे थे कि इस फिल्म में हमें akshay kumar देखने को नहीं मिलने वाले, बल्कि उनकी जगह कार्तिक आर्यन देखने को मिलने वाले थे। लेकिन akshay kumar के फैन की डिमांड की वजह से मेकर्स को akshay kumar को लाना ही पड़ा और बहुत ही जल्दी akshay kumar hera pheri 3 की शूटिंग स्टार्ट करने वाले हैं। लेकिन अब जाकर के फिल्म के डायरेक्टर को लेकर के कंट्रोवर्सी होना शुरू हो चुकी है। अब जाकर के खबरें आना शुरू हो चुकी है कि इस फिल्म को फरहाद समजी के डायरेक्शन में बनाया जाएगा और इसको लेकर के फिल्म के फैन मेकर्स को ट्रोल कर रहे हैं, क्योंकि इससे पहले फरहाद समजी की कई सारी बड़ी मूवीज फ्लॉप हुई है। और अभी हाल ही में इनकी एक और फिल्म आई थी किसी का भाई किसी की जान, उसका बॉक्स ऑफिस पर क्या हाल हुआ ये सभी लोग जानते हैं, वो बिल्कुल फ्लॉप रही। और अब हेरा फेरी के फैन ये नहीं चाहते कि फरहाद समजी इस फिल्म को डायरेक्ट करे, इसीलिए हेरा फेरी के मेकर्स ने फिल्म के डायरेक्टर को फाइनल नहीं किया। और सबसे ज्यादा चांसेस ये है कि फरहाद समजी इस फिल्म को डायरेक्ट नहीं करेंगे, बल्कि इनकी जगह hera pheri 3 को कोई और डायरेक्टर डायरेक्ट करेगा। और वहीं आपको बता दें, हेरा फेरी के फर्स्ट पार्ट को प्रियदर्शा के डायरेक्शन में बनाया गया था और फिल्म के सेकंड पार्ट को नीरज वोरा के डायरेक्शन में बनाया गया था। पर हर बार फिल्म के डायरेक्टर को चेंज कर दिया जाता है, तो अब की बार भी हो सकता है कि इसके थर्ड पार्ट में कोई नया डायरेक्टर हमें देखने को मिल सकता है। और अब तो ये आने वाला समय बताएगा कि hera pheri 3 को कौन सा डायरेक्टर डायरेक्ट करने वाला है। और वहीं बात करें इस फिल्म की कास्टिंग की, तो इस फिल्म में हमें पिछली वाली कास्टिंग देखने को मिलने वाली है। काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी के बाद akshay kumar को फिल्म में कास्ट कर लिया गया और akshay kumar के साथ साथ Paresh Rawal, Sunil Shetty जैसे और भी कैबल सुपरस्टार देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन अभी इस फिल्म के लिए हमें थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि अभी hera pheri 3 की स्टोरी चल रही है जिसे बहुत ही जल्दी खत्म कर लिया जाएगा और उसके बाद फिल्म की कास्टिंग कंप्लीट होगी और फिर जाकर के इस फिल्म की शूटिंग 2025 में स्टार्ट हो जाएगी। और जैसे कि आप सभी को पता ही है, ये akshay kumar की फिल्म है, तो इस फिल्म में 4 से 5 महीने लगेंगे, फिल्म कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद ये फिल्म हमें 2025 के लास्ट में देखने को मिल जाएगी और आने वाले समय में इस फिल्म का हमें ऑफिशियल टीजर या फिर मोशन पोस्टर देखने को मिल जाएगा और उसके बाद पता लग जाएगा कि इस फिल्म को कौन सा डायरेक्टर डायरेक्ट कर रहा है और फिल्म की स्टोरी क्या होने वाली है। और तब तक के लिए दोस्तों हमें थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। और वैसे भी akshay kumar को hera pheri 3 की काफी ज्यादा जरूरत है, क्योंकि akshay kumar की पिछली सारी मूवीज फ्लॉप पे फ्लॉप ही रही है और बड़ी से बड़ी फिल्म को भी ज्यादा अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला और इसीलिए akshay kumar के फैन hera pheri 3 को लेकर के काफी ज्यादा एक्साइटेड है। और सभी को पता ही है, जब akshay kumar कॉमेडी के ग्राउंड में उतरते हैं तो सब पीछे हो जाते हैं। इसी के साथ दोस्तों हमारी आज की वीडियो यहीं पे खत्म होती है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपसे मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।